आज मेले योक इप्सोड माँ यो वीडियो मा कुरा गरने चुँ बने । पाहले तो टाइटल बटे हर्नु भैक वाला सायद कि यह टापर्स को लाइफ स्टाल्स एण हैबिट्स को बारे मैं यो वीडियो मा कुरा गरने चुँ और सब्सक्ट पहला मां उनिहर्युको जो फोजन कि यो कुछ इँग 이것도 होना घ्ला की माले यह नामियो इस्टूट ठीक栽 छके तर्च ऐस इस्टूट ता को आपनो ४ैंट मां ठीकाई चा किनो इस्टूट महां इस्टूट मुटा तिन ता रामरोज्स टीचर शन बहने, यक द्य वैटा नवर रामरोज पनी चन नवरामरोज बहने, मैंले यह संधर महां हो जुन अवे अफ डिलिवरिग छा नि जुन टीचिंग को मूड छा अवे अफ डिलिवरिग स्टुदेंट लिए बुझाउने तरीका उन छा नि तरीका डिफार गल छा नतरा इवरी टीचर is good इवरी टीचर is bad and good इवरी टीचर is best at their own place आँ आवे आफ डिलिवरिएंग गुतिचिंग त्यु और आई था कुछुरुन पने इस्टूडेंट ने डिवाइड गरशा त्यों खासे इस्टिचूट ले ता भन्ने गरेको तर इस्टिचूट को कॉंट्रोबिशन हेरदा खेरी कुने पनी टपर को लाइप माँ बन्ने मतलाब only 25-30% छान रा जून स्टुडेंट को सेल्फ कॉंटिवीशन चाट टप गर्म मा भनेको त्यों भनेको धेरे चाट मैक्सिमाम टेई हो बनेको 70-75% हो अब आफ में जून इंस्टिट्यूट को 25-30% इंस्टिट्यूट को बनेको गाईडेंश क сложно बातीन है इंपॉटेंचर गाईडेंस चाहि ओष़ हुटेयो इंचिछनी तियो मतलो में सोटेर ही गाइडेंस ले तेयो 70-75% चाहि जो रिक्लियों तो 2 सुदेंच साना वृ अँध्ये ना महस्य हो तो 2 सुका हो फ्यों पर्सेंच चाहि ना जो साना तॉप गर्या चा, 10 मा टॉप छा, 11 मा टॉप गर्यों, 12 मा टॉप गर्यों, उले नाइ बने को मदलना, medical, IOM भयो, धरान भयो, त्यस्पाचि, Q भयो, इन नहीं हरु मा टॉप गर्ने करचा जुन स्टुडेंट्स ले नाट टॉप गर्या चाहिना, इभेन इन 10 क्लास, इभेन इन 11, इभेन इन 12, तिनीहर ले पनी, scholarship मा पढ़ने मोका पांचा, तियो पनी, full scholarship मा निकाल चा, वनुक मदलना, तियो बनीको, टॉप काटगोरी मा गरा, त्यहां बनीको, इस्टोडिक जुन स्टुडेंट्स ले नाट 10 मा टॉप गर्या चाहिना, इन 11 मा टुएल मा आनी उन्नी अरुले एक बैक, IOM, KU, TU को जुन चाहिना, DPK SIS सबे मा टॉप गर्ने गर्या चाहिना, एक एक तुई जाना ले, आनी तिनीहर को चुन तपर को लाइफ स्टाइल चाहिना, बन मतलब यो हीना कि जे पांच बजे माईले खाना खानू छावाने, पांच बजे माईले जागनू परने छावाने, व्याहनाई पांच बजे जागनाई पर चाहिना, यो मतलब कि आदी घंटा, तु ये वान आवर्स को ये विरेज मा बीच मा टॉप जागनू परने छावान 10 प्रियां मा खान परने छा बाने 9 to 10 वा 11 to 10 को बीच मा खादा भो अली-अली हाप आन आवर को तलमात्य हुना सक्षा मिस मोटा मोटी बनाव कि मोटा मोटी को सेडूल हुनु परे बननु कुनलाव रा जून त्यों वो त्यस्ते ही खाजा को पनी आऊंचा इबरीटेंग आऊंचा आउंचा और यह फर्स्ट वो कि मोटा मोटी बने को हाईली सेडूल डिस्प्लीन रूटीन छा त्यस्ते ही त्यावाईको जून स्टुडेंट्स बने को अलम एस तो होंचा नि कि जास्ती की म मेरो 10 p.m. को आनि कुणे दिन माले जोस जागरान माया आए आनि 2 p.m. समा 3 p.m. समा पड़ दिये आपनो जू अरू अरू चाप्टर अरू छुटे आ थे हो त्यों लाई कफर गर्ना को लागी आनि तरा त्यस्तो गर्ना अनिको खेही छीन को लागी स्वाटेन प्रिट अरू आटिस फ्याक्शन आऊ छा कि माले आज पड़े धेरे पड़े तरा अनिकुन लाव लंग टर्म मा एर्दा खेरी तपाईले होना सक्छ भोली बिहाना आपनो शेडूल डिस्टाप गर्ना होंचा कि पांच बज़े जागनो परने छा बने एटेप इयाम समासु दिन ह नाइनियाम समासु दिन होंचा ओवा चाड़े जाये पनी क्लास मा जुन शा फूल एटेंशन दिना सकने होना वा तपाईले त्यो जून फेरी आपनो रेगुलर पैटरन अप सेडूल मा आऊना को लागी तपाई पत्री मा आऊना को लागी तपाईले होना सक्छा कि जे द रेगुलर हैविड होने तू पीयाम समा पड़ने तो इट्स ओके किना वाने तपाई रेगुलर पड़ी राकनो बहेचा आणि तो अब यहाना पने ते अंसार से तपाई जागी राकनो बहेचा एदी तपाई को बने गूल मोटा मोटी एभरिया जुन पएदी तपाईको सिलीपिंग हैविश टू पीयाम छा बने ठीके चा डेलीको हो एदी तपाईको तेन पीयाम छा बने तेने पीयाम मोँ राकनुछ जुन मोटा मोटी मेर आकनुछ जुन फान आवर टू अवार्टाव ना जादा करी के उद्धाना तरा लॉंग जुन चोठी फ्लाक्चुए अनि तपाई को युटा के छा बने हाई परफार्माल वा टपर को कुराय गर दा खेरी कि उनिहर ले खुने फिजिक्स केमेस्ट्री बायलोजी को मानाव कुने कुछन स्वोल्ब गरिया छा बने चाप टपिक पडिया छा बने उनिहरु इचाइन डिपरी कुछन स्वोल्ब गरने कोशिश गर्षान आनि इचाइन डिपरी कुछन लाई एटेप्ट गर्षा आपनो पनी मेथाल लांचा तरह युटा एवरेज वा मिडल परफार्माल को कुराय गर दा खेरी कोचाइन जुन कुछन उनिहरु टपिक परदा के जुन कुछन आए हो उनिहर लाई स्वोल्ब गर्यो bills package क् लाउच Lonnieै टिक fantasre टेक्लांच Kok अपनोu teacher संग回去 ऄंसट गर्षा आपनो फ्रेण्ट पराई साहर निए भुदसे नियुक्त लएए को सोलुशन से मैच गर दोने किने मिवह शोल पनी गरे हाई इनको जोन मैच गरदाने ऐखने मेरो जुन सोलोचन छा त्याहां वहने को के difficult , जुन ट्रिक्स त्यों मैले लाउना शके ने , के फर्मुला त्यों त्य लाउना सके ना कुन जुन थियो युटा, Striking point जुन हुने, Main point हुने पुना त्यों मैले लाउना सके ना वनने ? कुणा माँ फोकस गर दे despy तुटर पनी आर्जून टॉपर हुन चा, उन्य हरी लाइ यो दिए कुच्ऩा ना आया को कुच्ण पनी छा भंगे त्यो कुच्छन teacher संगो solution solve गरे पाशिए, आपनो solution य teacher संगो match गर चा, match गर पाशिए तेहां बाटा उन्य हरी conclusion निकालचा कि हो मैंले कुन कुछन मां मिस्टेक करे रा यहान को कुछन में kwest toward my accountлек मेंले to the point misgear कि मेले solution solve गरने निकाल सकेना solution निकाल निकालना सकेना आनि फेरी इतिक नेक्स्ट पाइंट महां बांदा करी अबा टपऻ यहारा फेरी नार्मल एवरेंगर दुलने को गर दी तरह मीडल स्टुडेंट ले एक चोटी शल्व गर्यों आनि तो फर्गेट भाई आल छा आनि तो फेरी रिपीटेशन से रिभीजन दिना सकताने कुछान लाई आनि तो पनी पनी उटा कुछान सांगे तो यही निहारू कुरा छान कि जुन युटा मिडल स्टुडेंट युटा टॉपर स्टुडेंट लाई डिस्टिंग्विंश गर्छा तो तपाई पनी येदी तपाई सोची राकनू बाया छा कि जे मैले बिलो टेन क्लास बांदार मोनी मा कुणे टपाई थियेना आनी मा टप गर्ना सक्धाना बने तो तपाई को भराम हो तपाई को गडल गडल हाईड गिभन यूर बड़ीवेट्स टू similar to topper ones and even your brain weight too similar to topper ones so I suggest that you can do you can again top if you haven't yet top and topped in any examinations बच्चु कि प्या अर एदी तपाईले कुने तप गर्नु भाया छा भाने पनी त्यो कुरा लाई विश्नुष अर एले फ्री नाय तप गर्नु कोशिश गर्नुष आ तपाईले तप गर्नुँष किना मने क्वासाले टॉप गर्या चा भने 10 क्लास समा को स्टवरी भने को बहुत लाइट छा इनकम प्रिजन टुएल अन् कॉमपोर्टिटिव ग्जामनेशन से तो 10 क्लास को स्टवरी ले खासे ता पाई को जुन जुन एभालुएशन से और वर्किंग पामर सा त्योटा डिडिकेशन से ते स्लाइट डिटर्माइन गना से तेन ग्लास is so light in compared to 11 and 12 or higher competitive examinations study so I highly recommend you can also top in examinations flow your first number one highly disciplined schedules number two practice you each and every questions try yourself try to strike your mind to the solutions or to the idea what the idea what the formula should be applied to solve any problems and number three we have a keep revising your short questions are your non questions and thank you by saying this much thank you for watching and have a good day bye bye see you soon love you too